यूपी के जहांगीराबाद कोतवाली शेत्र के गाउं सांखनी में निर्मान धीन मकान का कारे करते समेराज मिस्त्री की 37,000 विद्यूत लाइन के चपेट में आने से दर्दनाख मोत हो गई मोत से परिजनों में कोहराम मच गया और रो रोकर बुरा हाल हो गया परिजनों ने लगाया बिजली विभाग पर लापरवाह का रोग, SDM से लगाई नियाय के गुहार जहांगीराबाद कोतवाली शेत्र के गाउं जलेलपूर निवासी बिनानी जाटव पुत्र अमर सेंग पचास वर्ष राजमिस्त्री का काम करता है वह शेत्र के गाउं सांखनी में बुद्वार को काम करने गया था तभी अचानक बिनामी को वहां से गुजर रहे 37,000 की विद्यूत लाइन ने अपनी चपेट में ले लिया बिनामी की चीक पुकार सुनकर ग्रामीन दोडे चले आये और बिनामी को विद्यूत लाइन से जुटा कर इलाज के लिए डॉक्टरों के यहां ले गए हालत कम्भीर देखकर डॉक्टरों ने उन्हें हाई सेंटर रैपर कर दिया जहां इलाज के दुरान बिनामी की गुरुवार को मोत हो गई मोत की सूशना पर परिजनों में कोहना मच लिया और रो रोकर बुरा हाल हो गया बिनामी पर साथ बच्चे हैं जिसका पालन पोशन राजमिस्री का कारे करता था परिजनों ने इस घटना के लिए बिजली विभाग को दोशी बताया है और विभाग के खिलाप कारवाई की मांग की है इस घटना से पूरे गाउं में मातम सच हा गया है जो है करने कि साथ reality और काम करने के साथ बिज़ली विभाग बड़ लिगर आंधी ने करणड़ इनकी मोथ हुए याम इनकीदाइं कैस नहीं इसाड गाई है यहांने भ Six लिव Me? हम इसी साफंडाल न की तो अभी नहीं है ? मरतक का का नम बिन नामी का इस मेरा नाम वेदफर्काश thiट ज्लीन पूर के लुग गठना कहा पाँ पिए साखनी कर लो हुआ है ये बिजली बिभाग की लापरवाई की बजय से ये सारी गटना हम तो ये चा रहे हैं जी आगे को किसी के साथ और गटना ना होगा तो बिजली बिभाग एखलाब कर रहे हैं आप? करना चाहते हैं जी एसे ही लेटेस को पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंने वाल